Hello friends, welcome to Jyoti's kitchen. आज मैं लाई हूँ आपके लिए बिल्कुल कुरकुरा masala dosa की रेसिपी। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर सांभर और चटनी की रेसिपी भी शेयर की है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें। इसके लिए मैंने दो कटोरी चावल ली है। हम जितनी मात्रा में चावल यूज़ करेंगे उसकी हाफ हमें उड़द दाल यूज़ करनी है। इसमें मैंने दो कटोरी चावल और एक कप उड़द दाल यूज़ किया है और लगभग सौ ग्राम के मैंने इसमें चना दाल यूज़ की है, लगभग एक मुट्ठी। इससे डोसा का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और खाने में इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। अब इसे हम दो बार अच्छे से धुलकर इसमें पानी डालकर रात भर इसे भीगने के लिए छोड़ देंगे। डोसा बनाते वक्त हमें यही ध्यान रखना है कि बैटर जितनी देर के लिए हम छोड़ेंगे, डोसा उतना ही अच्छा बनेगा। अब इसे हम पानी डालकर रात भर ढककर छोड़ देंगे। ये देखिए, ये चावल और दाल बहुत ही अच्छी तरह से फूल चुके हैं। ये देखिए, अब हम इसे मिक्सर के जार में इसे पीस लेंगे। इसे बहुत महीन नहीं पीसना है। अब इसमें हम पानी डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, इसे बहुत पतला नहीं पीसना है फ्रेंड्स। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे ढककर छोड़ देते हैं। अब हम डोसा में यूज़ करने वाले मसाला का यूज़ करने वाले हैं। अब हम आलू को तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने दो चम्मच ऑयल यूज़ किया है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो हम इसमें हाफ छोटा चम्मच ज़ीरा, हाफ छोटा चम्मच सरसों, एक लाल मिर्च डाल देंगे। जब ये ब्राउन हो जाए तो इसमें हाफ छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और इस पर मैंने अदरक और मिर्च का पेस्ट यूज़ किया है। इसे दरदरा पीसना है। अब इसे डालकर हम अच्छे से चला लेंगे। अब इसमें मैं मसाले यूज़ कर रही हूँ। जब ये आधा भुन जाए तो इसमें हाफ छोटा चम्मच धनिया पाउडर, हाफ़ चम्मच जीरा पाउडर। इससे आलू का मसाला बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। अब जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा, मसाला भुन जाएगा, तब हम इसमें आलू को मैश करके डाल देंगे। आप इसमें मूंगफली भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें आलू को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो या तीन मिनट तक हमें इसे अच्छे से चलाना है ताकि आलू भी थोड़ा सा भुन जाए। इसे हम अच्छे से चला लेंगे ताकि मसाले सारे आलू में आ जाएँगे। अब इसे अच्छे से एक दूसरे से मैश कर लेना है ताकि बड़े बड़े आलू अच्छे से मिक्स हो जाए। ये हमारा आलू का मसाला भी बनकर तैयार हो गया है। अब हम डोसा बनाने के लिए बैटर को लेते हैं। इसे, इसमें हम इनो यूज़ कर रहे हैं। आप चाहो तो इस पर खाने वाला सोडा भी यूज़ कर सकते हो। इनो का एक पैकेट ही काफ़ी है। अब इसे डालकर हम इसे मिक्स कर लेंगे। जब हम डोसा बनाना स्टार्ट करेंगे हम इसे तभी मिक्स करेंगे। ये देखिए कितना fluffy हो गया है और ये कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। डोसा का बैटर जितना हल्का होता है, हमारा डोसा उतना अच्छा बनकर तैयार होता है। अब हम पहले तवा को गर्म होने देंगे। इसे मैंने तेल से पोंछ लिया है। इसके बाद इसमें पानी का छींटा लगा देंगे ताकि तवा ठंडा हो जाए। और हम इसमें बैटर को डालेंगे। इसमें बैटर को डालकर हल्के हाथों से हमें पूरे तवे पर फैलाना है। इसकी परत जितनी पतली बनेगी, हमारा डोसा उतना ही कुरकुरा बनेगा। अभी हमें आँच को कम रखना है। जब नीचे ब्राउन हो जाएगा तभी हम इसे बनाएँगे। अब इसके लिए मैंने चारों साइड्स पे थोड़ा ऑयल यूज़ किया है। जब हमारा डोसा पक्का तैयार होगा तो ये तवा को अपने आप छोड़ देगा। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये उखड़ जा रहा है। अब हम आँच को तेज करके इसे ब्राउन होने तक सेकेंगे। अभी ये नहीं हुआ है, इसे हमें थोड़ी और सेकना पड़ेगा।
जब इसके ऊपर जो मैंने आलू का मसाला तैयार किया है, इसे हम लगा देंगे। और महीन महीन मैंने प्याज कट करके रखा है, जिसे मैं चोखा के ऊपर फैला दूँगी। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो प्याज नहीं भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे अच्छे से, ये देखिए, ये बहुत ही कुरकुरा बना है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। इसकी लेयर भी बहुत पतली बनी है। अब हम निकाल लेंगे। इसी तरह से मैंने दो डोसा बनाकर तैयार कर लिया है। इसके बाद मैं आपको इसमें साथ खाने के लिए चटनी और सांभर की रेसिपी बताऊंगी। इसमें मैंने 100 ग्राम दाल लिया है। दाल को हम फ्राई कर लेंगे। इसमें हमें ऑयल नहीं यूज़ करनी है। इसे कम आंच में अच्छे से भुनना है और जब दाल का कलर लाइट ब्राउन हो जाएगा तो हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने पर ही हम पीसेंगे। इसके साथ आप नारियल, बादाम कुछ भी यूज़ कर सकते हो। मैंने सिर्फ चना दाल की चटनी बनाई है। ये देखिए, ये अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक जार में निकाल लेंगे और इसमें मैं एक मिर्च भी डाल रही हूँ। अब हम इसमें पानी डाल देंगे और इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं पीसना है। ये देखिए, इसे हमें इस तरह से पीस कर तैयार करना है। अब हम इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे। डोसा में खाने वाली चटनी पतली होती है, इसमें मैं पानी डाल दूँगी क्योंकि ये बहुत गाढ़ी बनी है। और पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे मैं थोड़ी और मात्रा में पानी डाल रही हूँ। ये देखिए, अब इसकी बहुत अच्छी तरह से ये इतनी ही पतली होनी चाहिए। अब हम इसमें छौंका लगाएंगे। इसमें मैंने हाफ चम्मच नमक डाला है। एक बर्तन पे मैंने दो चम्मच ऑयल डाल दिया है। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें कड़ी पत्ता और सरसों और लाल मिर्च से इसे छौंका लगाएंगे। सबसे पहले मैंने सरसों डाली है। अब इस पर कड़ी पत्ता और एक लाल मिर्च डाला है। ये जब अच्छे से पक जाए तो इसमें हम चटनी में डाल देंगे। इससे चटनी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही सौंधी सौंधी खुशबू भी आती है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। अब सांभर बनाने के लिए मैंने कद्दू, गाजर, बैंगन और हरी मिर्च यूज़ की है। इसमें मैं एक पैकेट सांभर मसाला यूज़ करूँगी और इसमें मैंने अरहर की दाल यूज़ की है। अब जितनी मात्रा में हमें सांभर बनानी है उस हिसाब से हम पानी यूज़ करेंगे। मैंने दो गिलास पानी लिया है, उस पर मैंने सबसे पहले अरहर की दाल को डाल दिया है। अब इसके बाद हम इसमें जो मैंने सब्जियाँ छोटी छोटे टुकड़ों में काट कर रखी थी उसे डाल दूँगी। इसमें आप अपनी मनपसंद सब्जियाँ यूज़ कर सकते हो, ये हेल्दी भी होती है। इन सबको डालने के बाद इसमें टमाटर, ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है सांभर बनाने के लिए। इसमें मैं टमाटर ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि सांभर खट्टी होती है, मैं इमली इसमें कम यूज़ करूँगी और टमाटर को ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ। इसमें एक चम्मच नमक, हाफ़ चम्मच हल्दी डाल रही हूँ और एक चम्मच सांभर मसाला डाल रही हूँ। और मैं एक चम्मच जब इसमें छौंका लगाऊँगी तो यूज़ करूँगी, इसमें एक ही चम्मच डालना है। और हरी मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके इसमें डाल दूँगी। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम सीटी लगने के लिए इसे छोड़ देंगे। जब कुकर में तीन सीटी लग जाए तो इसमें दाल और सब्जियाँ अच्छे से पककर तैयार हो जाएँगी। तब तक मैं, जब तक सांभर बनकर तैयार होता है, इमली को डालकर इसे मैं पानी में भीगने के लिए छोड़ दे रही हूँ। ये ऑप्शनल है फ्रेंड, आप डाल भी सकते हो और नहीं भी। अब हम सांभर में भी छौंका लगाएँगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें दो चम्मच ऑयल डालना है। ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें सरसों, कड़ी पत्ता, लाल मिर्च डाल देंगे। कड़ी पत्ता को पकने तक हम इसे चलाएँगे। जब ये पक जाए तो इसमें मैंने प्याज को, एक प्याज छोटे छोटे कट करके रखा है। अब इस प्याज को डालकर हम पका लेंगे। जब प्याज हमारा ब्राउन हो जाएगा तब मैं इसमें सांभर मसाला डालकर इसे भून लूँगी। ये देखिए प्याज अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें एक चम्मच सांभर मसाला डाल दिया और इसे हम फ्राई कर लेंगे। जब ये अच्छे से भुन जाए तब हम इसे सांभर में डाल देंगे।
ये देखिए, अब हमको इसे अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए, सब्जियाँ कितनी अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी हैं और सांभर भी अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इसमें मैं ये डाल दूँगी। इस तरह सांभर बनाने से सांभर का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। ये बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसमें इमली के जो है उसे हम अच्छे से निकाल कर इसके बीज को फेंक देंगे और इसका पानी को मैं सांभर में डाल दूँगी। ये देखिए, इस अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये सांभर भी बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। आप एक बार घर पे बनाओ और ट्राई करो और कमेंट करके बताओ कि।